तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 6 है, इसको जो कि ये क्या है, दास्तान है, याद रखिएगा। चैप्टर नंबर 6 का नाम है baagobahar, और baagobahar नाम का ये एक दास्तान है, ना कि ये कहानी। कहानी यानी कि अफसाना और दास्तान में फ़र्क होता है। देखिए, अफसाना उसको कहते हैं जिस कहानी को हम लोग एक ही बैठक में पढ़ सकें, उसको कहते हैं हम लोग अफसाना यानी कि कहानी। लेकिन दास्तान जो होता है ना, ये बहुत ही ज़्यादा तवील कहानी होता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा लंबा कहानी जिसको हम लोग एक ही बैठक में नहीं पढ़ सकते हैं, उसी को कहते हैं हम लोग दास्तान। आप लोग बहुत सारे लोगों को ये कहते हुए सुने होंगे कि वो तो अपना दास्तान ही सुनाने लगा। दास्तान मतलब बहुत ही लंबी कहानी। तो this chapter is not any story, ये चैप्टर कोई कहानी नहीं है, ये जो चैप्टर है ये एक दास्तान है और पूरा दास्तान आप लोगों को नहीं पढ़ना है। देखिए, ये जो baagobahar नाम का चैप्टर है ना, मैं आप लोगों को बता दूं कि baagobahar नाम का एक दास्तान का किताब है। लिखने वाले कौन है? Mir Aman dehlvi। याद रखिएगा, ये जो baagobahar नाम का दास्तान का किताब है, इस पूरे दास्तान की किताब को आप लोगों को नहीं पढ़ना है। ये जो दास्तान है ना, इसको चार दरवेशों में बांटा गया है और च-, चार दरवेशों में जो बांटा गया है ना, उसका चौथा दरवेश आप लोगों को पढ़ना है। मतलब इस दास्तान का एक इक्तबास, एक टुकड़ा पढ़ना है, मतलब पूरा फिल्म आप लोगों को नहीं देखना है, फिल्म का ट्रेलर आप लोगों को देखना है, एक इक्तबास, एक टुकड़ा पढ़ना है, ठीक है। तो ऐसा नहीं सोचिए कि पूरा दास्तान पढ़ना है। पूरा दास्तान पढ़ेंगे तो मैं वीडियो शूट करते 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 मतलब 15-16 घंटा हो जाएगा, रात हो जाएगा, फिर दिन हो जाएगा, फिर उसके बाद से ये दास्तान ख़त्म ही नहीं होगा। लेकिन हमें पूरा दास्तान को नहीं पढ़ना है, हमें इस दास्तान के एक छोटे से अंश, एक छोटे से टुकड़े को पढ़ना है, एक छोटी सी इक्तबास को पढ़ना है, ठीक है। तो खैर, इस चैप्टर को थोड़े देर के लिए साइड में रख लेते हैं और इस चैप्टर के जो राइटर हैं मुसन्निफ़ Mir Aman dehlvi, इनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इस मुसन्निफ़ से तो पक्का है, 100% श्योर है कि क्वेश्चन पूछा जाता है, चैप्टर से भी और राइटर से भी। तो चलिए सबसे पहले Mir Aman dehlvi के बारे में समझ लेते हैं और फिर मैं आप लोगों को ये चैप्टर को स्टार्ट करूँगी और बहुत ही अच्छे तरीके से। देखिए, बहुत ही खूबसूरत ये दास्तान है, बहुत ही अच्छी कहानी है, इसमें मैं आप लोगों को बताऊँगी। सबसे पहले Mir Aman dehlvi के बारे में समझिए। देखिए, Mir Aman dehlvi की पैदाइश कहाँ हुई, इनकी मौत कहाँ हुई, ये कहाँ पढ़ाई लिखाई की है, ये इसके बारे में पता लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कुछ लोगों से जाकर पूछो तो कुछ लोग कुछ बताते हैं, कुछ लोग कुछ बताते हैं, मतलब एग्जैक्ट जो जानकारी है वो Mir Aman dehlvi के बारे में नहीं मिलती है। लेकिन फिर भी पता लगाया गया, जो रिसर्चर हैं रिसर्च किए तो पता लगा कि Mir Aman dehlvi की पैदाइश जो है ना वो दिल्ली में हुई थी। बस कब हुई डेट नहीं पता है, सिर्फ इतना पता है कि इनकी पैदाइश दिल्ली में हुई थी और दिल्ली में ही ये पले बड़े थे, यानी पढ़ाई लिखाई का काम, पालन पोषण का काम इनका दिल्ली में ही हुआ था। और इनका असल नाम यानी कि रियल नेम मीर अमन है, ये तो आप लोग जानते ही हैं। Mir Aman dehlvi का रियल नेम मीर अमन और इनका तखल्लुस याद रखिएगा लुत्फ़ है। तखल्लुस किसे कहते हैं आप लोग जानते होंगे, बहुत बार मैं आप लोग को बताई हूँ। शायर जो होता है अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करता है उसे ही कहते हैं हम लोग तखल्लुस। तो मीर अमन का तखल्लुस क्या है? लुत्फ़। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मीर अमन जो है ना, वैसे तो मैं आप लोगों को बता दी कि इनकी पैदाइश कब हुई, कहाँ ये पढ़ाई लिखाई की है, कहाँ कहाँ गए, ये जानकारी लगाना मुश्किल था, लेकिन फिर भी जानकारी लिया गया अलग अलग जगह, मतलब लोगों से पता लगाया गया, उसके बाद से कुछ लिखे हुए आप बोल सकते हैं किताबों को पढ़ा गया, तो पता लगा कि Mir Aman dehlvi का जो ख़ानदान था ना वो बहुत ही ज़्यादा रईस ख़ानदान था, बहुत ही ज़्यादा अमीर, क्योंकि Mir Aman dehlvi के पिताजी, दादाजी, परदादाजी जितने भी थे वो मुग़ल शासकों से ताल्लुक़ रखते थे, यानी कि उस वक्त मुग़ल शासन चल रहा था भारत पर, तो मुग़ल शासकों से ताल्लुक़ यानी कि संबंधित थे और इसी वजह से ढेर सारे ज़मीन जायदाद इनके पिताजी के नाम पर था। और जब इनके पिताजी के नाम पर था तो इनके पिताजी तो अपने बेटे के ही नाम पर ही ना लिखेंगे सारा ज़मीन जायदाद, तो Mir Aman dehlvi के पास इनके नाम पर बहुत सारे ज़मीन जायदाद थे। लेकिन हुआ ये कि जब मुग़ल शासक भारत को छोड़कर गए तो उसके साथ साथ Mir Aman dehlvi की ज़िंदगी बर्बाद होना स्टार्ट हो गया। कैसे? सूरज मिल जाट ने उनकी जागीर जब्त कर ली। किसने जागीर जब्त कर, कर ली? तो सूरज मिल जाट ने। याद रखिएगा, क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है। और उसके बाद से अहमद शाह अब्दाली की फ़ौज जब आई दिल्ली में ना, तो इनका घर भी महफूज नहीं रहा, मतलब इनका घर भी लुट गया, सब कुछ लुट गया, इनकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, सारा जितना भी ज़मीन जायदाद था, घर था, सब कुछ लुट गया। अब बेचारे Mir Aman dehlvi जो है ना वो चले आए हैं अज़ीमाबाद, और अज़ीमाबाद में आकर बहुत सालों तक ये रहे और फिर तलाश मुआश के सिलसिले में और आप बोल सकते हैं नौकरी की तलाश में, ठीक है, वो गए थे कहाँ, कलकत्ता भी गए थे। और फिर कलकत्ता से वापस आकर इन्होंने 4 मई 1801 को 40 रुपये महीने तनख्वाह पर फॉर-, फॉर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे में मुलाजमत करने लगे। 4 मई 1801 को कितने रुपए? तो 40 रुपये महीने तनख्वाह पर। पहले के ज़माने में 40 रुपये बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। कब की बात हो रही है? 1801 की बात हो रही है, ठीक है ना। तो उस वक्त के लिए 40 रुपये बहुत ज़्यादा हुआ करता था। तो 40 रुपये महीने तनख्वाह पर फॉर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे यानी कि हिंदुस्तान के डिपार्टमेंट में नौकरी करने लगे। कौन से कॉलेज में? तो फॉर्ट विलियम कॉलेज, याद रखिएगा। और जिस्मानी माजूरी के सबब 1806 में कॉलेज के खिदमत से सबकदोश हुए। हुआ ये कि उनके शरीर में बीमारी हो गई, जिस्मानी माजूरी यानी कि शारीरिक बीमारी की वजह से इनको रिटायर होना पड़ा। 1806 में जो है ना Mir Aman dehlvi Fort William Fort William college से रिटायर हो गए, सबकदोश हो गए, ठीक है। लेकिन ये 5 सालों तक उस कॉलेज में थे ना, तो उस कॉलेज में दो किताबें लिखे थे। सबसे पहले तो जानिए कि Mir Aman dehlvi फ़ारसी के बहुत अच्छे जानकार थे, फ़ारसी बहुत अच्छी जानते थे और इसी वजह से फ़ारसी का एक मशहूर किताब है, फ़ारसी का एक मशहूर किताब जिसका नाम है अखलाक मोहसनी। इस अखलाक मोहसनी नाम के किताब को इन्होंने उर्दू में ट्रांसलेट किया गंजे खूबी के नाम से। मतलब फ़ारसी का किताब का नाम है अखलाक मोहसनी और इसको उर्दू में ट्रांसलेट किए तो उस किताब का नाम रख दिया गया गंजे खूबी। तो ये जो गंजे खूबी है फॉर्ट विलियम कॉलेज में जब नौकरी कर रहे थे उसी वक्त लिखे थे। और उसके साथ साथ एक चार दरवेश नाम का किताब है, इसको भी इन्होंने ट्रांसलेट किया उर्दू में baagobahar के नाम से, और इसको भी फॉर्ट विलियम कॉलेज में जब नौकरी कर रहे थे तभी लिखे थे। मतलब ये दोनों किताब जो है गंज खूबी और baagobahar फोर्ट विलियम कॉलेज में मुलाजमत के दौरान लिखे थे, याद रखना है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है कि गंज खूबी कहाँ लिखी गई या फिर baagobahar कहाँ लिखा गया, ठीक है, तो फोर्ट विलियम कॉलेज में ही, ठीक। आगे बढ़ते हैं, मीर अमन को शोहरत जिस किताब से मिली वह किताब है baagobahar। मतलब मीर अमन पॉपुलर किस किताब की वजह से हुए, तो baagobahar नाम की ये दास्तान की किताब की वजह से बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर, लोग बहुत ज़्यादा पसंद किए इस किताब को। यह किताब 1801 में मुकम्मल हो चुकी थी। इस वक्त, उस वक्त उसका नाम चहार दरवेश था। देखिए, चहार दरवेश नाम की किताब से उर्दू में ट्रांसलेट किए थे Mir Aman dehlvi, तो 1801 में ये लिख कर तैयार कर दिए थे। तो 1801 में उस किताब का नाम चहार दरवेश ही था, लेकिन 1802 यानी कि 1217 हिजरी में उस किताब का नाम बदलकर baagobahar रख दिया गया। 1802 में ये जो चहार दरवेश नाम का किताब था जो कि Mir Aman dehlvi उर्दू में ट्रांसलेट किए थे, उसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया, baagobahar रख दिया गया। और ये जो baagobahar है, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है कि baagobahar नाम का किताब किस किताब का तर्जुमा है, तो वह है चहार दरवेश। चहार दरवेश से ही उर्दू में ट्रांसलेट किया Mir Aman dehlvi, ठीक है। और ये जो baagobahar नाम रख दिया गया 1802 में मीर अमन द्वारा लिखा गया है किताब, तो इस किताब को पहली मर्तबा 1804 में कलकत्ता के हिंदुस्तानी छापाखाने में तबाह हुआ। मतलब इस किताब को, baagobahar नाम की किताब को 1804 में प्रकाशित किया गया। कहाँ से, तो कलकत्ता के हिंदुस्तानी छापाखाने से, ठीक। ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछ देता है। 1802 में कॉलेज की तरफ से baagobahar किताब पर 500 रुपये का इनको इनाम मिला था, क्योंकि 1801 में लिखकर तैयार हो गया था ना, 1801 में ही baagobahar नाम का किताब मुकम्मल हो चुका था, Mir Aman dehlvi लिख दिए थे। तो 1802 में फोर्ट विलियम कॉलेज से, जिस कॉलेज में वो नौकरी कर रहे थे, उसी कॉलेज से इनको 500 रुपये का इनाम भी मिला था। सोचिए, 40 रुपये महीने पर, 40 रुपये महीने तनख्वाह पर लगे थे और 500 रुपये का उनको इनाम मिला, तो उस वक्त के लिए 500 रुपये ही बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, ठीक है। और देखिए, एक और ज़रूरी और इम्पॉर्टेंट बोल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मीर मोहम्मद अता हुसैन ख़ां तहसीन जो है ना, ये एक किताब लिखे थे नौ तर्ज, तर्ज़ मुरस्सा, नौ तर्ज़ मुरस्सा। ये जो किताब है ना, याद रखिएगा, ये भी किताब चहार दरवेश नाम के किताब का ही तर्जुमा है। अच्छा, चहार दरवेश जो है ना, ये किताब लिखा गया है अमीर खुसरो द्वारा फ़ारसी में, ठीक है, और इसी का तर्जुमा है नौ तर्जुमे, मतलब ठेठ उर्दू में, जिस तरह गांव के लोग उर्दू बोलते हैं ना, उस तरह उर्दू में ट्रांसलेट किया गया था। चहार दरवेश नाम की इस फ़ारसी के किताब को उर्दू में ट्रांसलेट किए थे मीर मोहम्मद अता हुसैन ख़ां तहसीन, और उस किताब का नाम क्या रख दिया गया, नौ तर्ज मुरस्सा। नौ तर्ज मुरस्सा, याद रखिएगा, नौ तर्ज मुरस्सा, ठीक है। अब आप लोग कहेंगे तो फिर ये baagobahar क्या है, baagobahar भी तो चहार दरवेश का ही तर्जुमा है। तो सही, आप लोग एकदम सही सोच रहे हैं, चहार दरवेश ये फ़ारसी की किताब है, इसको ट्रांसलेट किया गया ठेठ उर्दू में नौ तर्ज मुरस्सा के नाम से। किसने किया, मीर मोहम्मद अता हुसैन ख़ां तहसीन ने। और फिर नौ तर्ज मुरस्सा, इसमें जो कहानी है, मतलब इनडायरेक्टली चहार दरवेश में जो कहानी है ना, इसी कहानी को baagobahar नाम की किताब में डाल दिया गया, मतलब baagobahar नाम का किताब लिखकर तैयार कर दिया गया। तो इनडायरेक्टली ये जो baagobahar नाम का किताब है वो किसका तर्जुमा है? चहार दरवेश का ही तर्जुमा है, ट्रांसलेट किया हुआ है, ठीक है। तो ये याद रखना ज़रूरी है, चहार दरवेश का तर्जुमा किताब baagobahar है और baagobahar के लिखने वाले Mir Aman dehlvi हैं। यहाँ तक कि चहार दरवेश का तर्जुमा ट्रांसलेट नौ तर्ज मुरस्सा भी है, लेकिन इस किताब को के लिखने वाले कौन है? मीर मोहम्मद अता हुसैन खां तहसीन। और ये भी याद रखिएगा कि चहार दरवेश नाम की किताब को उर्दू में ट्रांसलेट करने की ख्वाहिश थी जॉन गिलक्रिस्ट की, और जॉन गिलक्रिस्ट की ख्वाहिश पर ही Mir Aman dehlvi जो है ना baagobahar नाम का किताब लिखे, यानी कि चहार दरवेश को उर्दू में ट्रांसलेट किए और उस किताब का नाम रख दिया गया baagobahar। I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब सबसे पहले आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर मैं आप लोगों को इस कहानी, इस दास्तान को समझाती हूँ, ठीक है। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए मैं आप लोगों को पूरी कहानी बताती हूँ। दास्तान का ये छोटा सा टुकड़ा है और याद रहे ये चौथा दरवेश की कहानी बताई गई है। baagobahar नाम के इस दास्तान को कितने दरवेश, दरवेशों में बांटा गया है? तो चार दरवेशों में, और ये चौथा दरवेश की कहानी अभी मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, ठीक है। तो कहानी कुछ इस तरह से है कि एक बादशाह रहता है और वो बादशाह कहाँ का बादशाह रहता है? तो चीन माचीन मुल्क का बादशाह रहता है। याद रखना है, बादशाह कहाँ का बादशाह रहता है? तो चीन माचीन मुल्क का। अब देखिए, अभी के ज़माने में ना देश को चलाने के लिए प्रधानमंत्री हुआ करते हैं, लेकिन पहले के ज़माने में मुल्क यानी कि देश को चलाने के लिए बादशाह राजा हुआ करता था। और जब राजा मर जाता था तो उसका बेटा राजा बनता था, यानी कि बादशाह मर जाता तो उसका बेटा बादशाह बनता, फिर वो मर जाता मतलब उसका बेटा, फिर उसका बेटा, ये ख़ानदानी चलता था, ठीक है। तो बादशाह की एक दिन तबीयत ख़राब हो गई। अब इनको फ़िक्र हुई कि अब अगला बादशाह कौन बनेगा, अगर मेरी मौत हो जाती है तो चीन माचीन मुल्क का अगला बादशाह किसको मैं बनाऊँ। बादशाह का एक बेटा था जो कि उस चीन माचीन मुल्क का शहज़ादा ही ना वो कहा जाएगा, तो यानी कि शहज़ादा था बादशाह का बेटा, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा छोटा था। बादशाह सोच रहे थे कि अभी मेरा जो बेटा है वो छोटा है, यानी कि शहज़ादा अभी छोटा है, अभी वो इस मुल्क को चलाने के लायक नहीं है, गद्दी संभालने के लायक नहीं है, तो ये अपने भाई को बुलाए। बादशाह क्या किए, अपने भाई को बुलाए, और वो जो बादशाह का भाई है, बादशाह के बेटे का क्या लगेगा, यानी कि शहज़ादा का क्या लगेगा, चाचा ही ना लगेगा। अच्छा, बादशाह है, बादशाह का बेटा शहज़ादा, चीन माचीन मुल्क का शहज़ादा, और बादशाह का जो भाई है वो शहज़ादा का चाचा ही ना लगेगा, और शहज़ादा अपने अब्बू के भाई का भतीजा लगेगा। इस तरह चाचा और भतीजा का रिश्ता है शहज़ादे और ब-, अपने अब्बू यानी कि बादशाह के भाई से, ठीक है। तो शहज़ादा के चचा यानी कि अपने भाई को बुलाए और बोले, बादशाह शहज़ादे के चचा से यानी कि अपने भाई से बोले कि देखो अभी मेरा बेटा जो है ना छोटा है, गद्दी संभालने के लायक नहीं है, इस मुल्क को, चीन माचीन मुल्क को चलाने के लायक नहीं है, मैं तुमको ये गद्दी सौंपता हूँ, मैं तुमको इस चीन माचीन मुल्क का बादशाह बनाता हूँ, लेकिन ध्यान रहे, मुझसे वादा करो कि जब मेरा बेटा गद्दी संभालने के लायक हो जाएगा, जब मेरा बेटा बड़ा हो जाएगा, जब वो इस मुल्क पर राज करने के लायक हो जाएगा तो तुम उसे गद्दी सौंप दोगे, तुम उसे इस मुल्क का बादशाह बना दोगे। तो जो बादशाह के भाई रहते हैं यानी कि शहज़ादे के चचा, वो वादा कर लेते हैं बादशाह से, और बादशाह जो है ना अपने भाई को <laughs> चीन माचिन मुल्क का बादशाह बनाकर मर जाते हैं। असली कहानी यहीं से शुरू होती है। बादशाह की अगर मौत नहीं हुई रहती ना तो पूरी घटना होती ही नहीं। अब बादशाह का भाई यानी कि शहज़ादा का जो चचा है वो राजा बन जाता है, बादशाह बन जाता है, उस चीन माचिन मुल्क का राज करने लगता है। और देखते ही देखते समय बीतता चला जाता है और शहज़ादा अब गद्दी संभालने के लायक हो जाता है। शहज़ादा बड़ा हो जाता है और उस मुल्क पर राज करने के लायक हो जाता है। अब बात आती है शहज़ादे के चचा जो कि बादशाह बने रहते हैं उनको गद्दी सौंपने की। अब जब बात आती है शहज़ादे को राजा बनाने की, बादशाह बनाने की, अब गद्दी सौंपने की जब बात आती है ना, तब शहज़ादे के चचा यानी कि बादशाह के अंदर लालच आ जाती है। वो नहीं चाहता नहीं चाहता है बादशाह कि मैं अपने भतीजे को इस मुल्क का बादशाह बनाऊं और मैं गद्दी सौंपूं। वो चाह रहा था उसका चचा कि मैं ही इस मुल्क का राजा बना रहूं, बादशाह बना रहूं और मैं ही इस मुल्क पर राज करूं, ठीक है। और इसी वजह से बादशाह जो है ना अपने भतीजे को कत्ल करवाने का हुक्म देता है। एक नौकर को बुलाता है, उस नौकर का नाम रहता है मुबारक। याद रखिएगा नौकर का नाम क्या रहता है, मुबारक। तो बादशाह जो है यानी कि शहज़ादे का चचा, वो एक नौकर जिसका नाम रहता है मुबारक, उसको बुलाता है और बोलता है कि जाओ मेरे भतीजे को कत्ल कत्ल कर डालो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वो इस मुल्क का बादशाह बने, उसको मैं गद्दी नहीं सौंपना चाहता हूँ और इसीलिए जाओ मेरे भतीजे को कत्ल कर डालो, मार डालो। तो मुबारक जो है ना वो बोलता है कि बादशाह अगर बुरा ना माने तो मैं आपको एक राय देना चाहता हूँ। तो शहज़ादे के जो चचा है यानी कि बादशाह, वो कुछ सोचे और बोले कि अच्छा बताओ क्या बोल रहे हो, तुम मेरे सबसे प्रिय नौकर हो तो कुछ राय दो, अगर देना बोलना चाहते हो तो बोलो। तो मुबारक जो है ना वो बोला कि देखिए बादशाह, अगर आप शहज़ादे को कत्ल करवा डालेंगे ना तो सभी लोग, आपका अवाम जो है ना आप पर थूकेगा, आपको गाली देगा कि एक चचा ने अपने भतीजे को कत्ल करवा डाला गद्दी की लालच में, और इस तरह आपकी चारों तरफ बदनामी होगी। आप क्या करो कि आप हमारे साथ शहज़ादे को कहीं दूर जंगल में भेज दो और मैं जंगल में शहज़ादे को शहज़ादे को छोड़कर चला आऊँगा, और फिर आप बोल दीजिएगा सभी अपनी आवाम से, इस मुल्क के आवाम से बोल दीजिएगा कि शहज़ादा गया था शिकार करने के लिए जंगल में या फिर घूमने के लिए, तो उधर ही खो गया, शहज़ादा नहीं मिल रहा है, और इस तरह आपकी बदनामी भी नहीं होगी और शहज़ादा का काम तमाम भी हो जाएगा। ठीक है, ये जो राय है, ये जो मशवरा है, बादशाह को बहुत ही अच्छा लगा। बोले कि ठीक है, क्या तुम राय दिए हो, क्या डिसीज़न दिए हो, बहुत बढ़िया, इस पर अमल किया जाए। कल तुम शहज़ादे को लेकर जंगल में चले जाना, रवाना हो जाना। मुबारक बोला, जी जनाब, जी बादशाह, मैं कल रवाना हो जाऊंगा। तैयारियां हो गई, सुबह हुआ और सुबह में मुबारक जो है ना शहज़ादे को लेकर निकल पड़े जंगल की तरफ। वो जो नौकर था मुबारक, शहज़ादे को लेकर एक बहुत सारा, अब जाना था जंगल में तो बहुत सारा सामान लिए मुबारक, शहज़ादा भी बहुत सारा सामान लिया था और एक सुलेमानी सुरमा भी लिए थे मुबारक, जो कि नौकर था, वो लिया था और शहज़ादे को लेकर जंगल में निकल पड़ा। कहीं बहुत ही ज़्यादा दूर जाने के बाद मुबारक शहज़ादे को बताया कि देखो तुम्हारा जो चचा है ना, यानी कि चीन माचिन मुल्क का बादशाह, उसके अंदर लालच आ गई है, वो तुम्हें कत्ल करवा देना चाहता है। वो तो तुमको कत्ल करवा देना चाहता था, लेकिन मैं किसी भी तरह उससे बोला बादशाह से कि आप मेरे साथ जंगल में भेज दीजिए, मैं उसको वहीं छोड़कर चला आऊँगा और फिर आपकी बदनामी भी नहीं होगी। किसी तरह बहाना बनाकर मैं इतनी दूर तुमको लेकर आया हूँ। तुम्हारा चचा तुमको मार देना चाहता है सिर्फ गद्दी की लालच में, वो नहीं चाहता कि तुम बादशाह बनो, वही सिर्फ बादशाह रहना चाहता है, वही राज करना चाहता है। जब ये बात सुना मुबारक तब ये चौंक गया। और फिर मुबारक जो है ना, देखिए भले ही वो बाद नौकर किसका है, बादशाह का, लेकिन साथ किसका दे रहा है, शहज़ादे का, ठीक है। तो मुबारक जो है वो बोला कि चलो अब मैं तुम्हारा साथ दूंगा, मैं तुमको लेकर चलता हूँ जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास। जिन्नातों का एक बादशाह रहता है जिसका नाम क्या रहता है, मलिक सादिक, याद रखिएगा, ठीक है। क्योंकि मुबारक बोलता है कि तुम्हारे पिताजी जो थे ना, यानी कि पुराने वाले बादशाह, उनकी दोस्ती थी मलिक सादिक के साथ। जिन जिन्नातों की जो बाद बादशाह है मलिक सादिक, उनकी दोस्ती तुम्हारे पिताजी के साथ थी और इसीलिए मुझे लगता है कि जब तुम जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास जाओगे ना तो वो तुम्हारी मदद ज़रूर करेंगे, क्योंकि तुम्हारे पिताजी उनके दोस्त थे। चलो मैं तुमको वहीं पर लेकर चलता हूँ, ठीक है। शहज़ादा बात मान गया, मुबारक मलिक सादिक के पास लेकर जाने लगा। रास्ते में जाते जाते ये लोग बात करते जा रहे थे और जब बहुत दूर गए तो मुबारक जो है ना नौकर, वो बोलने लगा कि देखो अब हम लोग मंजिल के बहुत ही ज़्यादा करीब है, अब हम लोग मलिक सादिक के पास पहुंचने वाले हैं। तो शहज़ादा बोलता है कि अरे हमको तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, कहीं दूर दूर तक मुझे नज़र नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, चारों तरफ तो खाली खाली नज़र आ रहा है, ठीक है। तो मुबारक बोला कि रुको टेंशन नहीं लो, मैं तुमको दिखाता हूँ। और एक सुलेमानी सुरमा निकाला जो साथ में लेकर आया था, और सुलेमानी सुरमा निकाल कर शहज़ादे की आँख में लगा दिया। और जैसे ही सुलेमानी सुरमा शहज़ादे ने लगाया अपनी आँख में, उसको सब कुछ दिखाई देने लगा, जिन्नातों का महल दिखाई देने लगा, आसपास जिन्नात भटकते हुए दिखाई देने लगे। तब बोला शहज़ादा कि हाँ अब सब कुछ दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब जिन्नातों का जो महल था उसके अंदर एंटर किए ये दोनों जन, शहज़ादा और मुबारक। देख रहे हैं कि महल है और जो बीच में सिंहासन रहता है गद्दी, वहाँ पर जिन्नातों का जो बादशाह है मलिक सादिक बैठा हुआ है और साइड बीच में चटाई भी बिछी हुई है लंबा सा एकदम, और साइड साइड में मंत्री भी बैठे हुए हैं, जिन्नातों का मंत्री। <laughs> सोचिए, देखिए दास्तान जो होता है ना इसी टाइप का लिखा जाता है। दास्तान में सच्ची कहानी नहीं बताई जाती है, सच्ची कहानी नहीं लिखी जाती है। दास्तान में भूत प्रेत चुड़ैल वगैरह के, जिन्नात वगैरह की ही बात लिखी जाती है। मतलब दास्तान में ख्याली दुनिया आबाद होती है, ठीक है ना, रियल की घटना नहीं होती है दास्तान में। तो जब मुबारक और शहज़ादे वहाँ पर पहुँचे तो मलिक सादिक से बोले कि मलिक सादिक को मेरा आदाब। उसके बाद से मुबारक जो है ना मलिक सादिक से बोला, जो कि जिन्नातों का बादशाह है, एकदम बैठा था सिंहासन पर सीना ताने एकदम शान से। तो मुबारक बोला कि देखिए ये जो लड़का है ना ये चीन माचीन मुल्क का शहज़ादा है और मैं जानता हूँ कि इसके पिताजी यानी कि चीन माचीन मुल्क के पुराने वाले बादशाह से आपकी बहुत गहरा ताल्लुक़ था, बहुत गहरी दोस्ती थी और इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ ताकि आप इसकी मदद कर सकें। देखिए जब पुराने वाले बादशाह थे ना, चीन माचिन मुल्क के बादशाह, पुराने वाले बादशाह यानी कि शहज़ादे के पिताजी, वो अपने भाई को बुलाए, उनकी तबीयत ख़राब थी तो अपने भाई को बुलाए थे और उन्होंने कहा अपने भाई से और वादा करवाया कि अभी मैं कुछ दिनों के लिए, कुछ सालों के लिए तुमको बादशाह बना देता हूँ, चीन माचिन मुल्क का तुमको गद्दी सौंप देता हूँ, लेकिन जब मेरे बेटा, मेरा जो बेटा है वो गद्दी संभालने के लायक हो जाएगा, वो बड़ा हो जाएगा, राज करने के लायक हो जाएगा, तब तुम उसे इस मुल्क का बादशाह बना देना। अभी जब तक मेरा बेटा बड़ा नहीं होता है तब तक तुम इस गद्दी को संभालो। ठीक है, अब समय आ गया है, शहज़ादा जो है बड़ा हो गया, अब ये गद्दी संभालने के लायक हो गया है, राज करने के लायक हो गया है, तो अब चचा के दिल में लालच आ गई है। अब इसका जो चचा है वो इसको गद्दी नहीं सौंप रहा है, इसको राजा नहीं बना रहा है, बल्कि इसको कत्ल करवा देना चाहता है। तो इसमें आप हमारी मदद कीजिए मलिक सादिक। हम जानते हैं कि आप शहज़ादे के पिताजी के बहुत ही गहरे दोस्त थे और अभी भी हैं, और इसीलिए आप हमारी मदद करेंगे। ये बात सुनकर मलिक सादिक जो है ना वो बोला हंसते हुए, ज़्यादा टेंशन नहीं ले रहा होगा शायद, <laughs> जिन्नातों का बादशाह बादशाह था ना तो टेंशन क्यों लेगा, हंसते हुए मुस्कुराते हुए बोला कि मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा, बिल्कुल करूँगा, बेशक करूँगा, मैं तुम्हें तख्त व ताज वापस लौटाऊँगा, मैं तुम्हें चीन माचिन मुल्क का राजा भी बना दूँगा, लेकिन तुम्हें उससे पहले मेरा एक काम करना होगा। अब यहाँ पर शर्त रख दिया मलिक सादिक कि सबसे पहले तुम मेरा काम करो, तब मैं तुम्हें चीन माचिन मुल्क का राजा बादशाह बनाऊंगा। तब मुबारक जो है ना वो बोला कि बताइए तो फिर क्या काम है, हम लोग बिल्कुल वो काम करने के लिए तैयार है, बताइए वो कौन सा काम है। तब मलिक सादिक जो है ना वो एक कागज़ निकाल कर, मलिक सादिक शहज़ादे के पास गया और एक कागज़ निकाल कर शहज़ादे को दिया। उस कागज़ पर एक लड़की की इमेज बनी हुई थी, फ़ोटो था, ठीक है ना। और वो जो लड़की थी ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी, मतलब उसके जैसा खूबसूरत इस दुनिया में कोई लड़की ही नहीं हो सकती थी। और उस लड़की का फ़ोटो देखकर शहज़ादा जो है ना एकदम चौंक सा गया कि इतनी ज़्यादा खूबसूरत लड़की इस दुनिया में तो हो ही नहीं सकती है, और बेहोश होते होते बचा, ठीक है। तब जो है ना मलिक सादिक शहज़ादे को धमकाया, बोला कि देखो ये लड़की बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, अगर तुम इसके खूबसूरती पर चले गए और ये लड़की तुम्हें मिल गई और तुम इस लड़की को लेकर उधर ही रह गए, मेरे पास नहीं लाए, तो मुझसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा और कोई नहीं। तुम्हें किसी भी हाल में इस लड़की को मेरे पास लाना होगा। जाओ, जब तुम ये काम कर दोगे तब मैं तुम्हें चीन माचिन मुल्क का बादशाह बना दूंगा।
अब यहाँ से आगे की कहानी ये है कि मुबारक और शहज़ादे चले जाते हैं उस लड़की जो फ़ोटो पर, जो फ़ोटो रहता है, मतलब कागज़ पर लड़की का इमेज रहता है, उस लड़की को ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। ढूंढते जाते हैं, ढूंढते हैं, ढूंढते हैं, कहीं नहीं मिलती है वो लड़की। इस तरह ढूंढते ढूंढते सात साल बीत जाते हैं। ध्यान रखिए, सात साल। सात साल के बाद मुबारक और शहज़ादा एक नए मुल्क में जाते हैं, नए देश में जाते हैं और वो मुल्क जो है ना बहुत ज़्यादा प्यारा रहता है। उस वहाँ का माहौल, वहाँ का पर्यावरण बहुत ज़्यादा खूबसूरत। और उसी मुल्क में एक अंधा फ़कीर रहता है और वो जो अंधा फ़कीर रहता है वो हिंदुस्तान का रहता है, यानी कि वो हिंदुस्तानी अंधा फ़कीर रहता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है कि baagobahar नाम के दास्तान में कितने मुल्कों का जिक्र है, तो याद रखिएगा इस दास्तान में दो मुल्कों का जिक्र है, एक तो चीन माचीन और एक हिंदुस्तान। ठीक है, तो अगर क्वेश्चन पूछे तो ये भी नहीं छोड़ना है, हर एक एक पॉइंट मैं आप लोग को बताते भी चल रही हूँ। ठीक है, तो अंधा फ़कीर भीख मांगता रहता है लेकिन उसको कोई भीख नहीं देता है। ये सब कुछ जो है ना शहज़ादा देख रहा होता है कि ये अंधा फ़कीर कब से भीख मांग रहा है लेकिन कोई भी इसको भीख क्यों नहीं दे रहा है। तो वो जो शहज़ादा है वो खुद एक अशरफ़ी निकालता है और उस फ़कीर को ले जाकर दे देता है। ठीक है, अंधा फ़कीर जो है ना उस भीख को लेकर यानी कि अशरफ़ी को लेकर एक अशरफ़ी देता है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है कि शहज़ादे ने अंधे फ़कीर को कितने अशरफ़ियाँ दी, तो एक अशरफ़ी। ठीक है, तो अंधा फ़कीर भीख को लेकर और शहज़ादे को दुआ देता है कि खुदा तेरा भला करे, लगता है तू इस मुल्क में नया आया हुआ है, तभी तूने मुझको भीख दिया, तेरी जो भी ख्वाहिश है खुदा तेरी ख्वाहिश को पूरा करे। ये दुआ देते हुए जो है ना वो फ़कीर जाने लगा। लेकिन शहज़ादा इस सोच में डूब गया कि मैं इतने दिन से, मेरी जो ख्वाहिश है सात सालों से मैं जिस लड़की को ढूंढ रहा हूँ वो तो मिल ही नहीं रही है, जो मेरी ख्वाहिश है वो कहाँ पूरा हुआ, लगता है अब पूरा हो जाएगा। ठीक है, फ़कीर तो जाने लगा। शहज़ादा और मुबारक उस फ़कीर को देख रहे थे कि आखिर वो जा किस तरफ रहा है। पीछा किए उस फ़कीर का, तो फ़कीर जो है ना एक महल के पास गया। वो महल जो बहुत ही ज़्यादा पुराना हो गया था। दोनों पीछा करते हुए गए, देख रहे हैं कि फ़कीर उस महल के पास जाकर रुक जाता है। शहज़ादा जो है ना उस महल को देख रहा था कि अगर ये महल जब नया होगा तो कितना खूबसूरत होगा, बहुत अच्छा महल था। ठीक है, तो दोनों देखते हैं कि शहज़ादा मतलब शहज़ादा और मुबारक दोनों देखते हैं कि फ़कीर जो है ना जाता है उस महल के पास और बोलता है कि ये लो, किसी नेक बंदे ने हमें भीख दी है, मैं कुछ खाने पीने का सामान भी लेकर आया हूँ और तुम्हारे लिए कपड़े भी लाया हूँ, लो पहन लो और कुछ खाने के लिए बना दो। ठीक है, तो उस महल से जो लड़की बाहर निकलती है ना, देखकर दंग रह जाते हैं मुबारक और शहज़ादा दोनों। क्यों? क्योंकि वो वही लड़की है, वो वही लड़की रहती है जिस लड़की को वो सात सालों से ढूंढ रहे होते हैं। तुरंत शहज़ादा जो है ना फ़ोटो निकाला, यानी कि कागज़ निकाला और उस लड़की से इस लड़की का चेहरा मिलाया तो एकदम परफेक्टली मैच हो जा रहा था। लड़की वही थी जो महल से बाहर निकल कर आई थी। देखकर दंग रह गए। शहज़ादा जो है ना उसकी खूबसूरती को देखकर बेहोश हो गया। लो भाई, जब बेहोश हो गया, मुबारक जगाने लगा कि उठो उठो, कितना भी हाथ पैर हिला रहा था, कुछ मतलब शहज़ादे को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था। ये देखकर वो जो लड़की थी महल में और वो जो फ़कीर था वो भी आ गए और शहज़ादे को उठाने लगे। फिर वो जो फ़कीर था महल के अंदर लेकर गया, लेटाया और जो लड़की थी वो जाकर कोने में खड़ी हो गई।
शहजादों शहजादे को जब होश आया तब वो जो फ़कीर है वो बोला कि तुम तुम्हारी आखिर ख्वाहिश क्या है, तुम किसको ढूंढ रहे हो बताओ। तब शहज़ादा जो है ना उस फ़ोटो को निकाला जिस पर उस लड़की का इमेज बना हुआ था, फ़ोटो निकाल कर दिखाया, बोला कि मैं इस लड़की को सात सालों से ढूंढ रहा था। और ये यहाँ पर सच्चाई छुपा दिया। शहज़ादा जो है ना ये नहीं बताया कि इस लड़की को मलिक सादिक ने ढूंढने के लिए भेजा है, ये नहीं बताया, बल्कि शहज़ादे ने ये बोला कि मैं इस फ़ोटो को किसी सौदागर से ख़रीदा था और इस लड़की को मैं सात सालों से ढूंढ रहा हूँ लेकिन नहीं मिल रही थी, लेकिन खुदा का करिश्मा देखिए कि आज मुझे वो लड़की मिल गई, इसी महल में थी। तब जो है ना वो फ़कीर, जो अंधा फ़कीर है, वो बताया कि देखो ये मेरी बेटी है और हम लोगों का जो ख़ानदान था ना बहुत ही ज़्यादा रईस ख़ानदान था, बहुत अमीर लोग थे और उसी में हमारी इस बेटी की पैदाइश हुई थी और ये इतनी ज़्यादा खूबसूरत, इतनी ज़्यादा खूबसूरत कि इसके चर्चे चारों तरफ फैल गए थे। और एक शहज़ादा था जो इस चर्चा को सुनकर, मतलब हमारी बेटी की खूबसूरती को सुनकर बहुत ही ज़्यादा वो मोटिवेट हो गया था और वो ठान लिया था कि अगर शादी करेगा तो सिर्फ और सिर्फ मेरी बेटी से ही करेगा। वो अपने शहज़ादा जो है ना वो अपने पिताजी से बोला कि मुझे उस लड़की से ही शादी करनी है, ठीक है। तो शहज़ादे के पिताजी हमारे पास आए थे अपने बेटे का रिश्ता लेकर। फिर मैंने अपनी बेटी के रिश्ते के लिए हाँ बोल दिया और फिर शादी की तैयारियाँ धूमधाम से होने लगी। और मैं आप लोगों को बता दूं कि इसके आगे क्या हुआ ये नहीं बताया गया है, यहीं पर इस कहानी को ख़त्म कर दिया गया है। इसके आगे की भी कहानी है, उसको जानने के लिए आप लोगों को baagobahar नाम का दास्तान पढ़ना होगा, पूरा का पूरा दास्तान। लेकिन ये एक अंश था, टुकड़ा था, आप बोल सकते हैं ट्रेलर था, ठीक है। आप लोगों को ट्रेलर ट्रेलर कैसा लगा, ये अंश, छोटी सी कहानी बताई गई है इस दास्तान का, कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पूरी कहानी समझ में आई कि नहीं कमेंट में लिखकर बताना है। और कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप तो भी आप हमें कमेंट में लिखकर पूछे, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली पूर्ण रूप से आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। इस दास्तान यानी कि चैप्टर को भी पढ़ा दी मैं आप लोगों को, पूरी कहानी बता दी और मुसन्निफ़ के बारे में सारा डिटेल्स तो आप लोग समझ ही गए, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो फटाफट शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि वो लोग भी ये इंटरेस्टिंग सा कहानी सुन सके और इस वीडियो का लाभ उठा सके। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें, इतना मस्त और ज़बरदस्त मैं आप लोगों को कहानी बताई हूँ, लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक करें। और चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।